Hey everyone, welcome back to my channel. आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूँ मटर आलू की सबसे सिंपल सी रेसिपी, जो कि बहुत ही टेस्टी लगता है खाने में और बनाना भी बहुत आसान है बिना किसी झंझट के। चलिए इस सिंपल सी रेसिपी को बनाना स्टार्ट करते हैं। अगर रेसिपी पसंद आ जाए तो प्लीज़ लाइक करें और अगर आप चैनल पर नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तेल अच्छी तरह से गर्म हो चुका है। अब इसमें आधा चम्मच हम जीरा डालेंगे। अब इसमें हम तेज पत्ता डालेंगे, साथ में हरी मिर्च और प्याज डालेंगे। हरी मिर्च का अमाउंट आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा रख सकते हो। अब प्याज को हम सॉफ्ट हो जाने तक भून लेंगे मीडियम फ्लेम में। देख पा रहे हो प्याज अच्छी तरह से फ्राई हो चुका है। अब इसमें आलू और मटर हम साथ में ऐड करेंगे। मैंने आलू का साइज थोड़ा छोटा रखा है ताकि आसानी से पक जाए। आलू और मटर को साथ में डाल के हम भून लेंगे। हम यहाँ पे साथ में नमक भी ऐड कर देंगे, जिससे मटर और आलू को पकने में आसानी होगी। चाहे तो आप इसे ढक कर भी भून सकते हैं ताकि ये इजीली पक जाए। मटर आलू अच्छी तरह से फ्राई हो चुका है। मैंने इसे ढक कर फ्राई किया था। अब इसमें मसाला ऐड करेंगे। एक चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट, एक छोटी चम्मच हल्दी का पाउडर, एक छोटी चम्मच कश्मीरी रेड चिली पाउडर, एक छोटी चम्मच धनिया का पाउडर, एक छोटी चम्मच सब्जी मसाला मार्केट वाला, थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे और इसे अच्छी तरह से मिला लेंगे। ये अच्छी तरह अच्छी तरह से मिलाने के बाद इसे हम ढकेंगे और इसका फ्लेम लो कर देंगे और लो फ्लेम में इसे कम से कम 10 मिनट तक पकने देंगे ताकि मसाला अच्छी तरह से पक जाए। लगभग 10 मिनट कंप्लीट हो चुका है। अब इसे हम मिला लेते हैं। मैंने इसे एक या दो बार बीच में मिलाया था, आप ज़रूर मिला लें, नहीं तो मसाला नीचे से जल सकता है। आप देख सकते हो यहाँ पे आलू लगभग 80% पक चुका है। अब इसमें हम टमाटर ऐड करेंगे। अब इसमें हम टमाटर भी डाल देंगे। अगर आपने स्टार्टिंग में टमाटर डाला तो आलू को पकने में काफ़ी टाइम लग जाता है, इसलिए आलू थोड़ा पक जाए उसके बाद आप टमाटर डालें। इसे मीडियम फ्लेम में पाँच मिनट के लिए हम ढक देंगे ताकि टमाटर थोड़ा सॉफ्ट हो जाए। लगभग पाँच मिनट कंप्लीट हो चुका है। अब हम मिला लेते हैं। अब देख सकते हो टमाटर भी गलने लग गया है।
इसे बिना कवर किए हुए थोड़ी देर ऐसे ही हम भून लेंगे। आप देख पा रहे हो मसाला अच्छी तरह से फ्राई हो चुका है। अब इसमें हम थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे ताकि मटर और आलू अच्छी तरह से पक जाए। इसे अच्छी तरह से मिलाने के बाद इसे हम ढक देंगे और ढक कर लो फ्लेम में कम से कम पाँच से सात मिनट कवर। अब इसे हम चेक करते हैं। अब देख पा रहे हो आलू भी बहुत अच्छी तरह से गल चुका है और मटर भी अच्छी तरह से पक चुका है। अब इसका हम फ्लेम बंद करेंगे। आपको अगर यहाँ पे हरा धनिया ऐड करना है तो आप डाल सकते हो या कसूरी मेथी भी इसमें ऐड कर सकते हैं। और आप इसे गर्मा गर्म राइस, रोटी या पूड़ी के साथ खा कर देखें, यकीन मानिए आपको इसका टेस्ट पसंद आएगा। और अगर आपको ये सिंपल सी रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें और अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करके जाए। Thank you for watching.